हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। I hope कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की एक न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो के अंदर हम आपको अपकमिंग बाइकों के बारे में बताने वाले हैं। ऑलरेडी आपको पता है कि 2022 के अंदर काफ़ी सारी न्यूली बाइक लॉन्च हुई, काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, काफ़ी अच्छी सेल भी हुई और अभी भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। लेकिन दोस्तों आज का टॉपिक रहने वाला है कि 2023 के अंदर कौन सी बाइकें हैं, कौन कौन सी कंपनी अपनी बाइकों को लॉन्च करेंगी 2023 के अंदर। Because बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई 2023 के अंदर कौन कौन सी बाइक लॉन्च हो सकती हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको वही बताने वाले हैं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देख लेना। आप अगर वेट कर रहे हैं अपकमिंग बाइकों के बारे में 2023 के अंदर कौन कौन सी आने वाली हैं, तो आप ये वीडियो लास्ट तक देख लेना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं यामा की बाइकों के बारे में। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यामा की तरफ से Yamaha FZV4 Indian two wheeler market के अंदर कंफर्म लॉन्च होगी। इस बाइक के अंदर आपको क्या फीचर देखने को मिलेंगे, थोड़े से मैं आपको मेन मेन फीचर एक्सप्लेन कर देता हूं। ज़्यादा डीपली नहीं जाने वाला हूं because video long हो जाएगा, because काफ़ी सारी बाइकों के बारे में बताने वाला हूँ, क्योंकि हर कंपनी अपनी बाइक को लॉन्च करेगी 2023 के अंदर। सबसे पहले बात करें बाइक के स्पेक्स के बारे में, तो दोस्तों इस बाइक के अंदर मेजर चेंज आपको लुक डिजाइन में देखने को मिलेगा। ओवरऑल इस बाइक के करंट मॉडल के अकॉर्डिंग ये बाइक बिल्कुल नहीं रहने वाली है। बाइक के अंदर आपको new design, new look, new graphics और न्यू फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख पा रहे हो, ये आपको सेम लुक देखने को मिल सकता है because Fazer नाम से यामाहा ने ये बाइक को ब्राजील के अंदर लॉन्च कर दिया है और ये bike Indian two wheeler market के अंदर आपको न्यू फीचर के साथ देखने को मिलेगी। लगभग लुक इस बाइक का सिमिलर ही रहने वाला है। बाइक के अंदर आपको न्यूली डिजाइन इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा। बाइक के अंदर आपको हेडलाइट न्यूली डिजाइन देखने को मिलेगी, project headlight with LED DRLs के साथ। बाइक के अंदर आपको टेल लाइट भी MT15 की तरह देखने को मिलेगी। इस बाइक के अंदर आपको इंडिकेटर ऑफर LED कर सकता है Yamaha Indian two wheeler market के अंदर। बाइक के अंदर आपको 2 स्टॉक की जगह 4 स्टॉक देखने को मिलेगा एंड 2 वॉल्व की जगह आपको 4 वॉल्व देखने को मिलेगा। 15 PS की पावर देखने को मिल सकती है, 40 न्यूटन मीटर के आसपास आपको टॉर्क देखने को मिलेगा। दोस्तों इस बाइक के अंदर आपको 5 गियर बॉक्स ट्रांसमिशन ही देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेंगे। इस बाइक के अंदर यामाहा 2 वेरिएंट लॉन्च करेगा इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर, जो कि सिंगल चैनल और डुअल चैनल के हिसाब से आपको देखने को मिलेंगे, जिनके दोनों की प्राइस आपको डिफरेंस देखने को मिलेंगे। प्राइस की अभी कोई कंफर्म नहीं है कि इस बाइक के क्या प्राइस रखेगा यामाहा। बाकी मैं आपको बता दूं ये bike Indian two wheeler market के अंदर 2023 के अंदर मिड में यामाहा इस बाइक को लॉन्च कर देगा। दोस्तों आपको पहले से ही पता है कि बहुत सारे लोग जो है यामाहा FZV3 के नेक्स्ट जनरेशन मॉडल का वेट कर रहे हैं। ये bike Indian two wheeler market में कंफर्म 2023 के अंदर लॉन्च हो जाएगी। ओके, बात करते हैं यामाहा की नेक्स्ट बाइक के बारे में। दोस्तों इंडियन टू व्हीलर मार्केट में यामाहा R125 को भी जल्दी ही लॉन्च करने वाला है। ऑलरेडी आपको पता है कि यामाहा R15 V4 के प्राइस ज़्यादा कॉस्टली हो जाते हैं, तो यामाहा लवर उस बाइक को परचेस नहीं कर सकते हैं। इसी वजह से आपको थोड़ा कम सीसी वेरिएंट में आपको यामाहा R15 V4 का पूरा लुक फील कराने के लिए यामाहा R125 को लॉन्च करेगा confirm Indian two wheeler market के अंदर। ऑलरेडी आपको पता होगा कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर तो यामाहा R125 Yamaha ने लॉन्च भी कर दिया है। इसी वजह से 2023 के अंदर भी ये बाइक लॉन्च हो सकती है। दोस्तों बाइक के अंदर आपको मेजर चेंज ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको जो चेंज देखने को मिलेगा बाइक के स्टिकरिंग में, ग्राफिक्स में और बाइक की पावर में, और बाइक के अंदर आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा।
बाइक के अंदर आपको वही सेम लुक देखने को मिलेगा, लाइक जैसे कि आपको यामाहा R15 V4 का देखने को मिलता है। वहीं बाइक के अंदर आपको जो चेंज देखने को मिलेगा पावर में देखने को मिलेगा। इसमें आपको 125 सीसी का liquid cooled 4 stroke 4 valve SOHC fuel injection engine देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको 6 गियर स्पीड बॉक्स ट्रांसमिशन ही देखने को मिलेंगे। साथ ही BS6 compliant engine देखने को मिलेगा। बाइक के फ्रंट में आपको ब्लैक फिनिशिंग के साथ आपको अपसाइड डाउन 41 mm के फ्रंट फोक्स देखने को मिलेंगे। रियर पार्ट में मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेगा। बाइक के अंदर आपको लाइटिंग सेटअप सेम वही देखने को मिलेगा लाइक यामाहा R15 V4 की तरह। टायर एंड ब्रेक सिस्टम भी आपको सेम वही देखने को मिलेगा। बाइक के अंदर आपको 125 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा, तो ऑब्वियसली बाइक के अंदर आपको माइलेज ज़्यादा देखने को मिलेगी। इस बाइक के price Indian two wheeler market में लाइक आपको 1,25,000 के आसपास ये बाइक एक्स शोरूम पड़ेगी। मैंने आपको बताया बाइक के अंदर सिर्फ पावर का डिफरेंस देखने को मिलेगा, ग्राफिक्स और स्टिकरिंग का डिफरेंस देखने को मिलेगा। बाकी बाइक के अंदर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। उसी हिसाब से बाइक के प्राइस भी आपको थोड़े से कम देखने को मिलेंगे। ये बाइक 2023 के अंदर कंफर्म यामाहा लॉन्च करने वाला है। अगर आप यामाहा R125 का वेट कर रहे हैं तो दोस्तों आप 2023 के मिड तक वेट कर सकते हैं, यामाहा इस बाइक को लॉन्च कर देगा। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। मैं आपको बता दूं यामाहा की XSR 125 cc model का लोग बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं। अब फाइनली अपडेट आई है कि यामाहा इस बाइक को 2023 के अंदर लॉन्च करने वाला है, because काफ़ी सारे लोग इस बाइक का वेट कर रहे थे। और मैं आपको बता दूं इस बाइक का काफ़ी टाइम से लाइक लॉन्च भी डिले हो रहा था। जैसे कि मैं आपको बता दूं यामाहा ने FGX को लॉन्च किया था, इसी वजह से इस बाइक को डिले कर दिया था। Finally Indian two wheeler market में 2023 के अंदर ये बाइक यामाहा इस बाइक को लॉन्च करने वाला है। बाइक के अंदर आपको 125 सीसी का ही इंजन देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी पावर देखने को मिलेगी। BS6 compliant engine होगा, जिसमें आपको 6 स्पीड गियरबॉक्स ट्रांसमिशन देखने को मिलेंगे। फ्रंट में आपको गोल्डन फिनिशिंग के साथ सेम MT15 V2 की तरह 37 mm के अपसाइड डाउन फ्रंट फोर्क देखने को मिलेंगे। बाइक के रियर पार्ट में स्विंग आर्म मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। ओवरऑल इस बाइक के अंदर आपको रेट्रो शेप में राउंड शेप में ही आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल क्लस्टर देखने को मिलेगा। बाइक के फ्रंट में आपको राउंड शेप में LED headlight देखने को मिलेगी। इस बाइक के अंदर आपको इंडिकेटर हेलोजन देखने को मिलेंगे। साथ ही बाइक के अंदर आपको टेल लाइट भी राउंड शेप में देखने को मिलेगी LED। Bike के अंदर आपको काफ़ी अच्छे सुपर वाइट ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेंगे। ये बाइक आपको 47 के आसपास आपको अप्रॉक्सीमेट माइलेज प्रोवाइड करा देगी। बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे कंपोनेंट देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको काफ़ी बल्कि एग्जॉस्ट सिस्टम देखने को मिलेगा। साथ ही बाइक के अंदर आपको काफ़ी वाइड सिंगल पीस सीट देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इस बाइक के अंदर आपको side engine cut off switch भी देखने को मिलेगा। ओवरऑल इस बाइक के price Indian two wheeler market के अंदर 1,20,000 के आसपास एक्स शोरूम देखने को मिलेंगे। ये bike Indian two wheeler market में यामाहा 2023 के अंदर लॉन्च कर सकता है। ओके, बात करते हैं दोस्तों बजाज की बाइकों के बारे में। तो दोस्तों बजाज की सबसे पहली बाइक आने वाली है जो कि रहती है बजाज की NS200 next generation model. Indian two wheeler market के अंदर इस बाइक का काफ़ी टाइम से वेट किया जा रहा है, because NS200 काफ़ी अच्छी बाइक है, लेकिन अब इस बाइक के काफ़ी सारे फीचर जो पुराने हो चुके हैं और ये बाइक काफ़ी ज़्यादा ओल्ड मॉडल हो चुकी है। काफ़ी सारी न्यू बाइक लॉन्च हो चुकी है, तो इस बाइक को अपग्रेड करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है बजाज को। मैं आपको बता दूँ बजाज NS200 next generation model को ब्राज़ील के अंदर बजाज ने डोमिनार 200 के नाम से लॉन्च कर दिया है, जिसके अंदर काफ़ी अच्छे फीचर प्रोवाइड कराए गए हैं। एक्सपेक्ट करते हैं कि बजाज NS 200 को नाम से इस बाइक को लॉन्च करेगा इंडियन टू व्हीलर मार्केट में, जिसके अंदर आपको जो फीचर देखने को मिलते हैं ब्राज़ील वाले मॉडल के अंदर, उसमें आपको ऑल LED light setup देखने को मिलता है। लाइक फ्रंट में LED projector headlight देखने को मिलती है, रियर पार्ट में आपको LED tail light देखने को मिलती है। बाइक के अंदर आपको ऑल LED light indicator देखने को मिलते हैं फ्रंट एंड रियर दोनों ही। साथ ही बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे लाइक फ्रंट में अपसाइड डाउन सिल्वर फिनिशिंग के साथ आपको सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। बाइक के अंदर आपको रियर पार्ट में वही मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको न्यूली डिजिटल टाइप का एनालॉग कंसोल क्लस्टर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर देखने को मिल जाएंगे। ऑलरेडी बाइक मैं आपको बता दूं, इसके अंदर आपको न्यूली डिजाइन ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे, साथ ही न्यू स्टिकर्स देखने को मिलेंगे एंड बाइक के अंदर आपको साइड पैनल भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। तो ये बाइक भी इस बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में बजाज लॉन्च करने वाला है। तो दोस्तों आप इस बाइक का भी वेट कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं बजाज NS 200 को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में बजाज डोमिनार 200 के नाम से भी लॉन्च कर सकता है। ओके, क्योंकि ब्राजील के अंदर इस बाइक का नाम डोमिनार 200 ही रखा गया है, इस वजह से ये बाइक आपको इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर डोमिनार 200 के नाम से भी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों आप इस बाइक का भी वेट कर सकते हैं। बात करते हैं बजाज की नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि दोस्तों ये बाइक एक स्क्रैम्बलर टाइप की बाइक रहने वाली है। बजाज और ट्रम्प इस बाइक को कोलैबोरेशन के अंदर लॉन्च करने वाले हैं। इसमें आपको 250 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा और साथ ही बाइक के अंदर आपको 20 to 24 bhp के आसपास पावर देखने को मिलेगी। बाइक के अंदर आपको 6 गियर स्पीड बॉक्स ट्रांसमिशन देखने को मिलेंगे। इस बाइक के अंदर इतनी पावर के अकॉर्डिंग ये बाइक आपको 140 टू 145 की टॉप स्पीड प्रोवाइड करा देगी। और बाइक के अंदर आपको फुल्ली लाइक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इंजन देखने को मिलेगा। बाइक के अंदर आपको brake dual channel antilock braking system देखने को मिलेंगे। साथ ही बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे ब्लॉक पैटर्न के साथ ट्यूबलेस टायर सुपर वाइड देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको फ्रंट टायर 110/90 का देखने को मिलेगा, रियर टायर आपको 140/70 का। ये बाइक आपको काफ़ी अच्छी लाइक एक टूरर बाइक भी रह सकती है और एक स्क्रैम्बलर टाइप तो है ही बाइक ये। ओके, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया है। इस बाइक के अंदर आपको फ्रंट में अपसाइड डाउन फोक देखने को मिलेंगे, मोनोशॉक ऑब्जर्वर सस्पेंशन बाइक के रियर पार्ट में देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको ऑल LED light setup देखने को मिलेगा राउंड शेप में ऑल। ओके, बाइक के अंदर आपको इंडिकेटर भी राउंड शेप में ही देखने को मिलेंगे, LED front and rear दोनों। बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे डायमेंशंस प्रोवाइड कराए जाएंगे। इस बाइक के अंदर आपको 810 mm की सीट हाइट देखने को मिलेगी। बाइक के अंदर आपको fuel tank capacity 12 to 15 litre के आसपास देखने को मिलेगी। ये बाइक आपको सिटी टू हाईवे दोनों पर ही लगभग आपको 30 to 35 kmpl का अप्रोक्सीमेट माइलेज प्रोवाइड करा देगी इतनी पावर के अकॉर्डिंग। ये bike Indian two wheeler market में 2023 के अंदर बजाज लॉन्च करने वाला है कंफर्म। बजाज और ट्रम्प इस बाइक को कोलैबोरेशन के अंदर लॉन्च करने वाले हैं। ये बाइक आपको एक्स शोरूम 2,40,000 के आसपास देखने को मिलेगी एक्स शोरूम। एंड दोस्तों ये बाइक ऑन रोड आपके डिस्ट्रिक्ट के आरटीओ चार्ज के अकॉर्डिंग आपको पड़ेगी। इस बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे कंपोनेंट देखने को मिलेंगे।
फ्रंट में काफ़ी अच्छे आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेगा, जैसे कि मैंने आपको बता दिए सारे फीचर। अगर आपका कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी बजाज ट्रायम्फ कौन कौन इस बाइक का वेट कर रहा है 250 सीसी का, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बात करते हैं दोस्तों होंडा की बाइक के बारे में। इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर दोस्तों होंडा की कोई भी न्यू बाइक लॉन्च नहीं हुई है और 150 सीसी सेगमेंट में होंडा के पास कोई बेस्ट बाइक नहीं है जो कि अच्छा परफॉर्म कर पाए। एक्स ब्लेड है लेकिन वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है। इसी वजह से होंडा अपनी इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 160 सीसी के आसपास एक बाइक लॉन्च करेगा जिसका नाम होंडा CB 160R भी रह सकता है, जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 2023 के अंदर कंफर्म लॉन्च होगी। मैं आपको बता दूं इस बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे फीचर प्रोवाइड कराएगा होंडा। साथ ही बाइक के अंदर आपको न्यू पावर देखने को मिलेगी। ये बाइक सिमिलर रहने वाली है होंडा की हॉर्नेट वर्जन 2.0 से, बट इसमें आपको पावर जो है थोड़ी डिफरेंट देखने को मिलेगी। ओवरऑल इसमें आपको 160 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको air cool 4 stroke 4 valve program fuel injection BS6 compliant engine देखने को मिलेगा। दोस्तों इस बाइक के इंजन में आपको 17 to 18 HP के आसपास पावर देखने को मिलेगी मैक्सिमम। साथ ही बाइक के अंदर आपको 14 to 15 Newton metre के आसपास आपको टॉर्क देखने को मिलेगा। इसमें आपको मल्टीप्लेट वेट क्लच देखने को मिलेगी। बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फैन फोक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। रियर पार्ट में मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। होंडा की ये बाइक आपको डायमंड फ्रेम पर देखने को मिलेगी। इसमें आपको 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी। डिजिटल टाइप का न्यूली कंसोल क्लस्टर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर देखने को मिलेंगे। इसमें आपको ऑल कनेक्टेड फीचर भी देखने को मिलेंगे, लाइक मोबाइल ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाले ब्लूटूथ फीचर सारे देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको ऑल LED light setup देखने को मिलेगा, सेम आपको होंडा हॉर्नेट वर्जन 2.0 की तरह। इसमें आपको ब्रेक एंड टायर भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर dual disc with single channel antilock braking system के साथ ब्रेक देखने को मिलेंगे। फ्रंट आपको 100 सेक्शन का टायर देखने को मिलेगा, रियर में आपको 140/70 का देखने को मिलेगा। दोनों ही टायर आपको 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आप 50 to 55 kmpl का अप्रोक्सीमेट माइलेज देखने को मिल जाएगा। एंड साथ ही बाइक के अंदर आपको न्यू लुक डिजाइन ग्राफिक्स तो देखने को मिलेगा ही। इस बाइक के price Indian two wheeler market में कंफर्म नहीं है, लेकिन ये बाइक आपको 1,30,000 के आसपास एक्स शोरूम देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप होंडा की तरफ से 150 या फिर 160 सीसी की नेकेड स्पोर्ट सेगमेंट की बाइक का वेट कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं, because 2023 के अंदर लॉन्च कर सकता है। ऑलरेडी आपको पता है कि होंडा के पास कोई ऐसी बेस्ट बाइक है भी नहीं जो कि अच्छा परफॉर्म कर पाए इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर। ओके, तो आप इस बाइक का वेट कर सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि रहती है दोस्तों होंडा की तरफ से Honda CBR 150R। Indian two wheeler market में स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक का कितना ज़्यादा हाइप क्रिएट हुआ पड़ा है ऑलरेडी आपको पता है। मैं आपको बता दूं होंडा CBR 150R का बहुत टाइम से लोग वेट भी कर रहे हैं। इस बाइक के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं 2023 के अंदर लॉन्च होने के, because sports segment की बाइक भी होंडा के पास नहीं है। तो दोस्तों ये bike Indian two wheeler market में होंडा लॉन्च कर सकता है, जिसके अंदर आपको 149 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा, single cylinder liquid cool program fuel injection.
जिसमें आपको 16.9 HP के आसपास पावर देखने को मिलेगी। BS6 compliant engine देखने को मिलेगा। 13.7 न्यूटन के आसपास आपको टॉर्क देखने को मिलेगा 6 स्पीड गियर बॉक्स ट्रांसमिशन के साथ। दोस्तों इस बाइक के फ्रंट में आपको inverted telescopic front fork suspension देखने को मिलेंगे। रियर पार्ट में आपको swing arm with monoshock suspension देखने को मिलेंगे। काफ़ी अच्छी बाइक के अंदर आपको लाइटिंग सेटअप देखने को मिलेगा। फ्रंट में रियर में दोनों में आपको LED tail light देखने को मिलेगी। फ्रंट एंड रियर दोनों आपको टर्न सिग्नल लाइट LED देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे सुपर वाइट ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेंगे। इस बाइक में आपको डुअल चैनल ABS का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा। बाइक आपको 40 to 45 kmpl का अप्रोक्सीमेट माइलेज भी प्रोवाइड करा देगी। न्यू ग्राफिक्स न्यू डिज़ाइन देखने को मिलेंगे। साथ ही आपको इस बाइक के अंदर न्यू लुक भी देखने को मिलेगा। इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस आपको इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर 1,55,000 के आसपास देखने को मिलेंगे। ये बाइक ऑन रोड आपको आपके डिस्ट्रिक्ट के RTO charge के अकॉर्डिंग पड़ेगी। तो दोस्तों इस बाइक का भी आप वेट कर सकते हैं। 2023 के अंदर इस बाइक के काफ़ी ज़्यादा चांसेस लॉन्च होने के हैं, तो इस बाइक का आप डेफिनेटली वेट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यही अपकमिंग बाइक थी जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट के अंदर लॉन्च होने वाली हैं। बाकी दोस्तों और भी कंपनियों से कई सारी बाइक लॉन्च होने वाली हैं, लेकिन दोस्तों उन बाइक्स की वीडियो हम अलग से बना देंगे because ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी, इसलिए इसी वीडियो में इतना ही। बाकी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों आप इन बाइकों में से कौन कौन सी बाइकों का वेट कर रहे हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी मिलते हैं आपसे अगली और एक न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.